Hello friend, welcome to my YouTube channel Hindi shorthand dictation. प्रतिदिन इस प्रकार का dictation पाने के लिए मेरे YouTube channel Hindi shorthand dictation को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो व्यक्ति stenography कोर्स कर रहा है उसके लिए वीडियो हेल्पफुल बन सके। और यदि प्रतिदिन के dictation की आउटलाइन पाना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group Telegram Channel के Link दिए है, तभी जाकर तुरंत WhatsApp group and Telegram channel join करें ताकि आपको प्रतिदिन का dictation की आउटलाइन मिल सके। आज के dictation की गति है नब्बे शब्द प्रति मिनट। तो चलिए dictation स्टार्ट करते हैं। dictation स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद।
लद्दाख के पूर्वी इलाके में विद्यमान है गलवान घाटी, जहां विगत मई के शुरू से भारतीय सेना और चीनी लाल फौज के मध्य सैन्य तनाव बरकरार है। गलवान घाटी में भारत और चीन अपनी सैन्य मौजूदगी को ताकतवर बनाने में जुटे हुए हैं। उल्लेखनीय है कि गलवान घाटी को ब्रिटिश दौर में गुलाम रसूल गलवान द्वारा खोजा गया था, अतः इसे इलाके को गलवान घाटी का नाम दिया गया। वास्तविक नियंत्रण रेखा को पार करके जिस भारतीय क्षेत्र पर लाल फौज ने आधिपत्य स्थापित किया था, उन इलाकों को छोड़कर वे नियंत्रण रेखा से काफी पीछे हट चुके हैं। सीमा विवाद के कारण हुए सैन्य तनाव को निपटाने की खातिर दोनों राष्ट्रों के सैन्य कमांडरों के मध्य उच्च स्तरीय वार्ता शुरू हो गई है। वर्ष 2017 में भारत, भूटान और चीन की सरहदी त्रिकोण पर जब भूटान के डोकलाम क्षेत्र में विवाद गहराया था, तब भी विवाद का निदान करने के लिए दोनों देशों के सैनिक विवादित इलाके से काफी पीछे हट गए थे। सर्वविदित है कि चीनी हुकूमत की बुनियादी फितरत वस्तुतः विस्तारवादी रही है, अतः वह अनेक भारतीय क्षेत्रों पर चीन अपना दावा पेश करता रहा है। छह वर्ष पहले वर्ष 2014 भी लद्दाख इलाके में नियंत्रण रेखा पर भारत और चीन का सेना एक दूसरे के सामने आकर डट गई थी, किंतु दोनों देशों के सैन्य कमांडरों में हुई कामयाब वार्ता ने तनाव को समाप्त कर दिया था। उल्लेखनीय है, भारत और चीन के बीच 3500 किलोमीटर नियंत्रण रेखा है। भारत चीन की सरहद पर तेरह क्षेत्र विवादित है। वर्ष उन्नीस के युद्ध में चीनी लाल फौज ने अक्साई चीन पर आधिपत्य स्थापित किया था। अरुणाचलम के तवांग क्षेत्र पर भी चीन अपना दावा ठोकता रहता है। विगत कुछ वर्षों में एलएसी के निकट भारतीय इलाके में निर्माण कार्य अत्यंत तेजी के साथ किया गया है। तीव्र गति से जारी इन निर्माण कार्यों से चीन की हुकूमत बौखला गई है। चीन ने अपने इलाके में और पैंगोंग झील के तट पर पहले ही बड़े पैमाने पर निर्माण कार्य किया है। दक्षिणी चीन सागर में चीन की विस्तारवादी गतिविधियां निरंतर जारी रही है। दक्षिण चीन सागर के विषय में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का फैसला चीन के विस्तार के विरुद्ध आया, किंतु अंतर्राष्ट्रीय कानूनों और संधियों के परवाह नकारना भी चीन की फितरत रही है। चीन और भारत सीमा विवाद का हल बातचीत से निकाला जा रहा है। संतोष की बात है कि भारत और चीन के मध्य जारी सीमा विवाद वर्ष उन्नीस के पश्चात किसी बड़े युद्ध में परिवर्तित नहीं हुआ है। उन्नीस के बाद एक भी गोली भारतीय और चीनी सेना के बीच नहीं चली है। आज विश्व पटल पर सैन्य और कूटनीतिक तौर से भारत मजबूत स्थिति में है। पैरा कोरोना कहर काल में विश्व पटल पर अलग थलग पड़ता हुआ चीन यकीनन भारत के साथ दुश्मनी को अधिक परवान नहीं चढ़ा सकेगा। चीन के साथ भारत के गहन व्यापारिक संबंध रहे हैं, जिनमें परस्पर व्यापार संतुलन का पलड़ा चीन के पक्ष में झुका हुआ है। भारत के साथ सैन्य शत्रुता को बढ़ाने से चीन को बेहद आर्थिक हानि हो सकती है। चीन की वास्तविक दुश्मनी तो अमेरिका के साथ चल रही है।
और चीन एक साथ दो बड़े शक्तिशाली दुश्मनों का सामना करना कदापि नहीं चाहेगा। उम्मीद की जा रही है कि लद्दाख बॉर्डर पर चुशुल मोल्डो में भारत और चीन के सैन्य कमांडरों के मध्य जारी उच्च स्तरीय वार्ता के परिणाम निश्चित तौर पर सकारात्मक होंगे और नियंत्रण रेखा पर उत्पन्न सैन्य तनाव समाप्त हो जाएगा। स्टॉप।